हेलो दोस्तों, welcome back to channel. आइए स्टार्ट करते हैं Nifty Bank Nifty को एनालाइज करना। देखते हैं next week Nifty bank Nifty किस तरीके से काम कर सकता है, कौन कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, क्या रहनी चाहिए आपकी trading approach next week Nifty bank Nifty को ट्रेड करने के लिए। मेरा नाम सी रजत रावरिया। वीडियो शुरू करने से सबसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। आइए स्टार्ट करते हैं हमारे फॉर्मेट से, जिस फॉर्मेट में हम Nifty को एनालाइज करेंगे। 3rd Oct की एक्सपायरी को हम एनालाइज कर रहे हैं Nifty की। 26,179 पे मार्केट क्लोज हुआ है, लगभग 388 पॉइंट्स अप, 1.5% की तेजी वीक ऑन वीक बेसिस पे देखने को मिली है। लास्ट टू वीक में Nifty अगर हम देखें तो लगभग 3.22% से ज़्यादा तेजी दिखा चुका है। मंथली कैंडल की अगर हम बात करेंगे तो Nifty में मंथली कैंडल आपको एक बुलिश कैंडल देखने को मिल रही है, वीकली कैंडल आपको एक बुलिश कैंडल देखने को मिल रही है। पुट कॉल रेशियो 1.05 के आसपास है, तो यहाँ पे हम पुट कॉल रेशियो न्यूट्रल समझ के चलेंगे तो उसको रेटिंग देंगे जीरो। एफआईआई ने लगभग 2700 करोड़ तक की सेलिंग इस वीक पे मार्केट में करी है, तो माइनस वन देंगे। नेक्स्ट वीक में अपकमिंग इवेंट्स में मंडे को फेड चेयरमैन मिस्टर पॉवेल की स्पीच है, इस पर हमारी नजर रहेगी। ट्यूसडे को यूएस का मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई डेटा आने वाला है और यूएस का जॉब ओपनिंग डेटा आएगा। थर्सडे में यूएस का सर्विस पीएमआई डेटा आएगा एंड फ्राइडे में इंडिया का मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई डेटा आएगा। तो इसके लिए नेक्स्ट वीक के लिए ये सारे इवेंट्स इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। सेक्टर की बात करेंगे तो आरआईएल एंड ऑटो दो इंपॉर्टेंट हैवी वेट्स पॉजिटिव में चल रहे हैं एंड आईटी एंड बैंक में उतनी ज़्यादा पॉजिटिविटी देखने को नहीं मिल रही है। टोटल रेटिंग निकल के आती है three, three is a bullish rating. तो देखिए present state of market is on a bullish side, market bullish देखने को मिल रहा है। Nifty पे अगर आप देखते हैं तो Nifty में आपको एक जबरदस्त रैली आपको देखने को मिल रही है। ओवरऑल ऑल टाइम हाई के आसपास Nifty ट्रेड कर रहा है। आरएसआई की बात करें तो आरएसआई मार्केट में मोमेंटम दिखा रहा है, तो यहाँ पे देखिए आरएसआई ने भी एक हायर हाई लगाया, मार्केट ने भी हायर हाई लगाया। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साइन है, मार्केट में स्ट्रेंथ ऑफ मोमेंटम ये दिखाता है। सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल की अगर हम बात करेंगे तो इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन 26,000 के आसपास निकल के आएगा। राउंड नंबर लेवल है, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा नेक्स्ट वीक के लिए। ऊपर के जोन में रेजिस्टेंस के लिए नेक्स्ट हर्डल आपको 26,300 के आसपास है एंड then long term का जो रेजिस्टेंस है वो रहेगा आपका 26,500। तो 26,500 एंड 26,000 के आसपास आपको बहुत सी स्ट्रैंगल्स क्रिएट होते हुए दिखेंगे, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट रेंज होने वाली है मार्केट। 26,150 के आसपास एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन निकल के आएगा। ये अगर लेवल ब्रेक होता है तो देन 26,000 के लिए मार्केट टारगेट करने की कोशिश करेगा। 26,000 का लेवल ब्रेक होने के बाद जो ये रैली मार्केट में चल रही है ये थोड़ी पॉज होती हुई देखने को मिल सकती है। Nifty में एक ट्रेंड लाइन आपको देखने को मिल रही है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक ट्रेंड लाइन में Nifty काम कर रहा है। सो अगर इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन होता है जो कि 26,000 के आसपास देखने को मिल रहा है, और 26,000 का लेवल ब्रेक होकर लेफ्ट Nifty अगर इस लेवल के नीचे आता है तो देन फिर आपको और लोअर लोज देखने को मिल सकते हैं Nifty में। फिर नेक्स्ट सपोर्ट जोन आपको 25,900 के आसपास देखने को मिलेगा। Nifty में स्ट्रेंथ है तो आप बाय ऑन डिप स्ट्रेटजी के साथ Nifty को लेकर चल सकते हैं। अगर सपोर्ट के आसपास Nifty यहाँ पे बेस फॉर्म करता हुआ दिखे एंड एक बुलिश पैटर्न अगर आपको देखने को मिलता है तो एक स्विंग के लिए, एक लॉन्ग स्विंग के लिए आप Nifty को देख सकते हैं। बट ध्यान रहे 26,000 लेवल ब्रेक होने के बाद एक पैनिक सेलिंग मार्केट में आ सकती है, जिसका सपोर्ट आपको 25,800 से 25,900 के बीच में देखने को मिलेगा। तो ये थी दोस्तों बात Nifty की। Bank Nifty में देखें अगर bank Nifty में भी एक बहुत ही बढ़िया रैली चल रही है, बट जिस तरीके से Nifty ने इस वीक में तेजी दिखाई है, bank Nifty ने तेजी नहीं दिखाई है। फ्राइडे के दिन bank Nifty में एक आपको फॉल देखने को मिला है। आरएसआई देखिए, आरएसआई भी ओवरसोल्ड जोन के आसपास आ चुका है। इसको आप बाइंग ऑन डिप अपॉर्चुनिटी की तरह देख सकते हैं, क्योंकि bank Nifty में एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड मार्केट में देखने को मिल रहा है। सपोर्ट जोन के आसपास ऑलरेडी bank Nifty है, 53,500 के आसपास एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन रहेगा। यहाँ पे bank Nifty पॉज होता हुआ देख सकता है। ऊपर के जोन में bank Nifty में जो है अभी जो हाई है, ऑल टाइम हाई 54,500 के आसपास, ये आपके लिए एक रेजिस्टेंस लेवल का काम करेगा। तो ये इंपॉर्टेंट रेंज हो सकती है bank Nifty की 56 54,500 एंड नीचे के लेवल पे 53,500, ये 1000 पॉइंट की रेंज हो सकती है। अगर bank Nifty यहाँ से पॉज लेके ऊपर निकलने की कोशिश करता है, 54,000 का लेवल ब्रेक करता है, तो देन मार्केट में एक पॉजिटिविटी देखने को मिल सकती है। यहाँ पे एक स्विंग देखने को मिल सकती है। एक और रिटेस्ट करने के लिए मार्केट कोशिश करता है हाई को ब्रेक करने की, बट अगर फेल होता हुआ दिखेगा तो एक head and shoulder pattern formation देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे अगर पैटर्न का ब्रेकडाउन होने के बाद नेक्स्ट सपोर्ट आपको 53,500 के आसपास ही bank Nifty में देखने को मिलेगा। सो ट्रेंड लाइन अगर bank Nifty की अगर आप देखते हैं तो bank Nifty की भी ट्रेंड लाइन कुछ इस तरीके से देखने को मिल रही है, जो कि ब्रेकडाउन हो चुकी है। हालांकि नेक्स्ट वीक में देखना पड़ेगा मार्केट किस तरीके से यहाँ पे सपोर्ट करता है। अगर फर्दर डाउनवर्ड दिखता है तो देन मार्केट में आपको यहाँ पे जैसे ही इस लेवल के आसपास रेजिस्टेंस के आसपास Nifty देखने को मिल, bank Nifty देखने को मिलेगा 54,000 के आसपास, यहाँ पे एक सेलिंग हो सकती है एंड देन फिर 53,500 के बाद पैनिक सेलिंग मार्केट में आ सकती है। सो ये था दोस्तों आउटलुक Nifty और bank Nifty का। I hope direction, outlook and support resistance level आपको क्लियर हुए हैं। क्लियर हुए हैं तो please hit the like button, channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। Thank you for watching, happy trading.
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.